नमस्कार हिंदी साहित्य वारता में आप हैं इस वक्त सुभाश ठाकुर के साथ दोस्तो एच पी एल्टी टेट एल्टी कमिशन और पीजी टी हिंदी कमिशन की ये जो प्रशनोतरी है इसका भाग चार हम आज आपके बीच लेकर आए हैं और इससे पहले हमने तीन पार्ट से कर लिए हैं तो अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर नहीं देखे हैं तो एक बार आप प्लेलिस्ट में जाके एल्टी कमिशन के नाम से जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं वहाँ पर आपको ना सिर्फ वो चार लेक्चर बलकि और भी बहुत सारे जो हमारे लेक्चर हैं वो आपको वहाँ पर मिल जाएंगे तो आप एक पार उन्हें भी देख सकते हैं और दूसरी चीजी है दोस्तों कि हमारा ये जो ये प्रशनोत्रिवारी सीरीज है ये लगातार चलती रहेगी और जिस तरीके से आप लोग अपना जो रिव्यू हमें दे चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं आज का हमारा पहला प्रशन क्या है तो हमारा आज का जो पहला प्रशन देखिए भरतमुनी ने अपब्रश के लिए कौन सा शब्द प्रियुक्त किया है तो यहां पर अलग-अलग शब्द दिये हैं देखिए जो भरतमुनी थे इनकी जो प्रसिद रशना रही वो रही नाटेशास्त्र उन्होंने इसमें क्या कहा था इसको विब्रश्ट शब्द कहा था जबकि अब शब्द जो कहा ये पतंजली ने महाभाश्य में कहा था और अभीरादी दंडी ने कहा है अभःत जो शब्द इसके लिए दिया गया थ स्वयम्भु ने हाला कि हमने भरतमुनी से दूसरा प्रशन देखा था देखिए कि इस ने इसको देशी भाशा भी कहा बात में ठीक है लेकिन यहां पर आपको जो अब दूसरा प्रशन देखिए ये रखा गया है आपकी बोलियों से रिलेटिर कि जो बगेली बोली है उसका स साथ साथ पूर्वी हिंदी अबदी बगेली 36 गडी जबकि बिहारी भुजबुरी मगही और मैथली पश्च्वी हिंदी के अंत्रकत सबसे जादा बोलियां आती है तो यह आप सब लोगों को यहां पर ध्यान में रख लेना है यहां से जरूर प्रशन पूछा जाता है दे और कुलकाता में आपके फोट विलियम कॉलेज जो अठारा सो में बना था एंड इलाबाद में हिंदी साहित्य परिशद जो पुरुषोत्रमदास टंडर ने चलाया था देखना अठारा सो पचास के आसपास तो इसको भी आपने यार रख लेना है यह सभाएं और संस्था स्थापना किस वर्ष हुई थी तो जो यह समाज और संस्थाएं हैं देखना यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहां से प्रशन जरूर आता है तो 1875 में आरे समाज की स्थापना हुई थी अगरम बात करें देखिए इसके साथ ही साथ अन्य जो सभाएं और संस्थाएं रह के दिल्ली, मेरट, सहारनपूर जो बोली क्षेत्र हैं यह किसके हैं तो यह रहेंगे खड़ी बोली के बोली क्षेत्र तीन बोलिया महत्तपूर्ण है खड़ी ब्रज और आपका अवधी ब्रज भाशा भरतपूर, करॉली, कुडगाओं, मैनपूरी, अलिगर, बदायू, इटा, आगरा, इत्यादी, इसके साथ ही साथ कनोजी के देखिए शाजांपूर, कानपूर, हरदोई, पिलिभीत, इटावा, खड़ी बोली की तो खेर आपको पता है, अवधी के इंपोर्टन है इनको आप जरूर यार रख लीजिए, लखनव, बारावांकी, सीतापूर, लखीमपूर, खीरी, बगेरा, बगेरा, नेक्स्ट क्रेशन है, हिंदी साहित्य में दिवेदी युग कब से कब तक माना जाता है, बहुत ही इंपोर्टन प्रशन है, आपको काल विभाजन पता होना चाहिए कि कब से कब तक रहा, तो 1900 से लेकर कि 1918 तक, यहां पर 1918 से 1936 तक समय माना जाता है, इस प्रशन को भी आप याद रख लीजिए, जैसे लास्ट टाइम भी छायवाद से प्रशन पूचाता देखना, एल्टी टैट के एक्जाम में, नेक्स्ट क्वेशन है, गोरकनात को हिंदी का पहला गध्यलेखक किसने माना है, इसका जो सही आंसर हो जा आगा एतिहा सिकता, और इसी बात को लेकर के किसी ने इसको प्रमानिक, किसी ने अप्रमानिक और किसी ने अर्द प्रमानिक कहा है, तो ये वाला प्रशन भी इंपोर्टन्ट है, प्रित्युराज रासों से बहुत सारे तथ्य जो हैं, जो पूछे जाते हैं, हजारी परसा से गारसद तासी ने माना और इसके साथी साथ आप देखेंगे कि जो अचारे रामचंद्र शुक्ल रहे उसी ने रसायन से रास या रासो ही माना है आगे बाद में तो नेक्स कोशन आता है दस्वें प्रशन जॉर्ज ग्रियर्सन ने हिंदी साहित्य का अरंब कब से माना है तो देखेंगे जॉर्ज ग्रियर्सन के हिंदी साहित्य में आठवी से लेकर के बीस्वें शती तक का जो इतिहास हमें मिलता है लगवक बारा सो बर्शों का इतिहास यहां पर दस्वें शती अचारे रामचंद्र शुक्ल ने माना देखिए अगर हम इस्वें सन में बात कर प्रवरीती का अभाव है तो यहां सब लोग जानते हैं आदिकाल में राश्रिय चेतना का अभाव हमें देखने को मिलता है क्योंकि यहां पर अदिकतर रचनाय राजाओं की प्रशन सामें ही लिखी गई थी next question आता है यहां पर प्रजाहितैशी के संपादक कौन थे तो हिंदी की पत्रपत्रिकाएं बड़ी important है यहां से भी जरूर प्रशन पूछा जाता है तो इसका जो सही आंसर होगा देखी राजा लक्षमन सिंग बहुती मतपूर ने यह पत्रिकाएं हैं जो प्रारंबिक रही लगबग 1900 से पहले की राजा शिप्रसाद सितारी हिन ने बनारस अखवार 1845 में कुलकाता से निकाली बालकिशन बट हिंदी प्रदीप 1877 प्रियाग और प्रेमगन ने मिर्जापूर से 1881 में कौन सी निकाली थी आपकी जो आपका अनंद कादम बनी रही उसको उसको आपने यार रख लेना वो समाचार पत्र 1816 में प्रकाशित बंगाल गजट था और इसका प्रकाशन गंगादर भटाचारे ने किया 1818 अप्रेल में मर्शमेन द्वारा बंगाली भाशा में दिगदर्शन नामक मासिक पत्रिका का प्रकाशन किया गया था तो इसको आपने याद रख लेना है दोनों ह सिल्क वरकिंगम का पत्रकारिता के तियास में मत्तफुन स्थान है सुतनतर तता तटस्त पत्रकारिता को जनम देकर पत्रकारों को पत्रकारिता अपनाने के लिए प्रोथ साहित किया साथी साथ इसने प्रेस को जनहता का प्रतिभिम बनाया और इसका आधुनिक रूप उन हिंदी से रिलेटेड समाचार पत्र सीनेमा वगेरा यह आप एक पर जरूर पढ़के जाएं क्योंकि यहां से प्रशन जो है वो बनता है खड़ी बोली आंदोलन के समर्थकों को किस ने हठी एबम मुर्ख कहा था तो यह कहा था जगनादास रतनाकर ने पदम सिंग शर्मा न एंड इन्होंने खड़ी बोली को अर्थ गमारू लिया था और जॉन गिलक्राइस ने इसको क्या कहा था हिंदुस्तानी को दिग्रेंट पॉप्लर स्पीच ऑफ हिंदुस्तान यहां पर कांस और कास शब्द है देखिए शब्द यूगम इसका अर्थ आपको बताना है बहुत सारे लोग जो है इसको जल्दवाजी में पानी भरना कर देते हैं तो पानी भरना अलग है पानी भरना अपराधी सिद्ध होना होता है यहां पर देखिए पानी बुझाना मुहावरें का अर्थ होता है गरम बस्तु पानी में डालना पानी भरना का मतलब होता है फी प्रकार का चंद है तो एक नजर में आपको इसका आंसर मात्रिक चंद लगेगा लेकिन ये इसके अंदर आपने और जाना था अर्दसम मात्रिक चंद है इसके प्रतेक चरण में 16 और 12 मात्राइं रहती है और 16 और 12 के बाद ही यती रहती है तो कुल मिलाके ये कितनी हो जाती ह 28 मात्राएं हो जाती है हरी गीती का चंद में 16 और 12 के बाद यती रहता है जो पदांत है वो लगू और गुरू के साथ होता है इस बात को भी आप यहाँ पर याद रख लीजिए Next question आता है हिंदी का वास्थविक प्रत्थम महाकवी चंद वरदाई को ही कहा जा सकता है यह कथन किसका है तो यह था मिश्रबंदों का कथन बहुत ही important कथन है देखना शुकल ने क्या कहा था कि यह जो चंद वरदाई थे हिंदी के प्रत्थम महाकवी माने जाते हैं और दूसरे शब्दों में राजनिती की महाका व्यात्मक तरासदी इसे कहते हैं मिश्रबंधों का यह कथन था देखिए कि हिंदी का वास्थविक प्रत्थम महाकवी चंद वरदाई को ही कहा जा सकता है तो इस तरीके से जो चार प्रमुख नाम है इन्होंने क्या कहा था प्रितुराज रासों के बारे में यह आपको जरूर याद रख लेना है नेक्स्ट कॉस्चन और आज का आखरी प्रशन है देखिए शालिभद्र सूरी को हिंदी का प्रत्थम महाकवी किसने माना है तो शाली भद्र सूरी को जो हिंदी का प्रत्थम महा कभी माना है देखी ये माना था गणपती चंद्र गुप्त जी ने और इनके जो रचना थी वो थी भरती शुर बाहु बली रास और ये हिंदी में रचित रास परमपरा की पहली रचना माने जाती है तो ये थे आज के 20 गुप्त की आप सब लोगों ने इन 20 प्रशनों से लगभग 50 कुशन बनाने की कोशिश की होगी तो अगर आपको हमारा ये प्रियास अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए Thank you.